हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आपका स्वागत है आपके YouTube channel creative study AK पर। इस वीडियो के अंदर भाई जो बीए फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के स्टूडेंट हैं, ठीक है, उनको portal के ऊपर जो सब्जेक्ट कम्बिनेशन है वो किस तरह से करना है वो आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। पहली बात, जो ये सब्जेक्ट कम्बिनेशन का portal है ये केवल एंड केवल रेगुलर वाले स्टूडेंट के लिए है, तो रीअपियर वालों के लिए इसके ऊपर कोई जगह नहीं है। तो रीअपियर वालों को क्या करना होगा, उनके सारे एग्ज़ाम देने होंगे, ठीक है। इस वीडियो के अंदर बीए फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के जितने भी स्टूडेंट हैं उनको अपने सब्जेक्ट कम्बिनेशन किस तरह से चूज़ करने हैं वो मैं बताने वाला हूँ। जो portal का लिंक है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों को कोर्स Select करना है। आपका क्या कोर्स है वो बीए जर्नल, उसके बाद आपका रोल नंबर, रोल नंबर है ये रैंडम फिल कर रहा हूँ। यहाँ पर देखो ये रोल नंबर आ गया भाई, ठीक है। ये रोल नंबर मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर फिल कर रहा हूँ। रोल नंबर फिल करने के बाद आपको फाइंड स्टूडेंट पे क्लिक करना है। यहाँ पर नंबर भर देना, ये मैंने नंबर फिल कर दिया। नंबर फिल करने के बाद आपको ऊपर जाना है, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को दो ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहले ये इन्फॉर्मेशन चेक कर लेना, जैसे ये रोल नंबर डीएन कॉलेज का है और इसका नाम रोहित है, तो यहाँ पर जैसे ही रोल नंबर फिल करोगे ये इन्फॉर्मेशन ऑटोमेटिक आ जाएगी और ये इन्फॉर्मेशन चेक करने के बाद ही आगे प्रोसीड करना। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को दो ऑप्शन नज़र आएंगे, ऑप्शन फर्स्ट और ऑप्शन सेकंड। अब इन दोनों ऑप्शन में से आपको कोई एक ऑप्शन ही चूज़ करना है। दोनों ऑप्शन में से आपको एक ऑप्शन ही चूज़ करना है। ये जो फर्स्ट लिखा हुआ है आगे ये सेमेस्टर है भाई, फर्स्ट सेमेस्टर, और जो ये सेकंड लिखा हुआ आगे ये सेमेस्टर है। ये फर्स्ट सेमेस्टर है और ये सेकंड सेमेस्टर है, ओके। तो अब आपको ये देखना है कि आप कौन सा एग्ज़ाम देना चाहते हो। तो यहाँ पर जो फर्स्ट सेमेस्टर है, फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर भाई इंग्लिश के दो एग्ज़ाम दिए हुए हैं। अब ये एग्ज़ाम देने का कारण क्या है, देखो दोनों के जो पेपर कोड है ना, सब्जेक्ट कोड, वो दोनों के अलग है। ये बावन जीरो अड़तालीस जो कोड है ये ओड वालों के लिए है। किसका है? ओड, जिसका रोल नंबर ओड है, और उनका पेपर मॉर्निंग में होगा भाई। किसमें होगा? मॉर्निंग में होगा। और ये कोड आप लोगों का इवन रोल नंबर वालों के लिए, यानी कि लास्ट में जिसके दो चार छः हैं, उनका पेपर इवनिंग में होगा, ठीक है। तो जनरली पेपर आपको एक ही देना है। Similarly for basic computer education level one और लेवल टू, यहाँ पर भी आप लोगों को क्या करना है, एक ही पेपर देना है। तो एक पेपर ये हो गया और एक पेपर ये हो गया, ठीक है। उसके बाद आपको एक पेपर आपका Select करना है। अब Select कैसे करना है, मान के चलो आपका सब्जेक्ट कम्बिनेशन है वो देखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल किसी के पास भाई ज्योग्राफी और हिस्ट्री है, तो क्या करना होगा भाई, एक सेमेस्टर में उसको ज्योग्राफी चूज़ करनी होगी और एक सेमेस्टर में उसको हिस्ट्री चूज़ करनी होगी, ठीक है। ये फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर एक सब्जेक्ट यहाँ पर चूज़ करना होगा और एक सब्जेक्ट आपको यहाँ पर चूज़ करना होगा। अब कई स्टूडेंट क्या बोल रहे हैं, क्या हम दोनों सेमेस्टर में ज्योग्राफी यानी कि सेम सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हैं? तो as per guidelines issued by the J J G J university, वहाँ पर ये स्पेशली मेंशन था कि आपको जो एक सेमेस्टर में सब्जेक्ट चूज़ करोगे उसके अपोजिट में सब्जेक्ट चूज़ करना है, ठीक है। जो ये मैं फॉर्म फिल कर रहा हूँ, इसके पास दो सब्जेक्ट है भाई, एक है पॉलिटिकल और एक है इसके पास साइकोलॉजी। तो इसको इन दोनों में से चूज़ करने हैं। पहली बात तो ये थी। अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर में इंग्लिश का पेपर नहीं देना चाहते तो उसके लिए यहाँ पर ऑप्शन है भाई, फर्स्ट सेमेस्टर में आप किसका पेपर दे सकते हो, कंप्यूटर का दे सकते हो। उसके बाद कंपलसरी में आपके पास हिंदी या संस्कृत है वो हो गया, और एक स्पेशल पेपर, ठीक है। उसके बाद इंग्लिश का आपका सेकंड सेमेस्टर में आ गया। अब मैं जिसका फॉर्म फिल कर रहा हूँ ना, इसको इंग्लिश का पेपर फर्स्ट सेमेस्टर में ही देना है, तो ये हो गया। उसके बाद यहाँ पर एक सब्जेक्ट चूज़ करते हैं। अब सब्जेक्ट चूज़ करने के लिए मैं आपको एक सिंपल सी बात बताता हूँ। सबसे पहले भैया आप अपने सब्जेक्ट देख लेना। उसके बाद थर्ड सेमेस्टर की तो आपके पास डेट शीट है ना, तो यहाँ पर देखो इस डेट शीट के अंदर जैसे इसका जो साइकोलॉजी का एग्ज़ाम है वो इकतीस तारीख को है, उसका सब्जेक्ट कोड क्या है, बावन जीरो पिचहत्तर। ये सिर्फ थर्ड वाले देख लेना ध्यान से, क्योंकि भाई सब्जेक्ट कई बार दो सब्जेक्ट होते हैं, इंग्लिश दो होगी, फंक्शनल और कंपलसरी, ऐसे ही दो सब्जेक्ट होते हैं। तो आपका पेपर कौन सा है उसका एक बार सब्जेक्ट कोड जरूर देख लेना। इसका है बावन जीरो पिचहत्तर। तो इसको यहाँ पर है ना पोर्टल के अंदर जो सब्जेक्ट सिलेक्शन है यहाँ पर देखो, ये जो आगे दिए हुए ना ये आपके सब्जेक्ट कोड है, और ये थर्ड सेमेस्टर में आप लोगों को as it is date sheet में मिलेंगे। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर इसका था बावन जीरो पिचहत्तर, तो ये देखो बावन जीरो पिचहत्तर साइकोलॉजी का एग्जाम है, इसके ऊपर यहाँ पर टिक कर देना, सिलेक्ट हो गया। उसके बाद भाई सेकंड सेमेस्टर का एक कंपलसरी पेपर सेलेक्ट करना, इंग्लिश का आपने फर्स्ट सेमेस्टर में दे दिया तो इसका मैंने यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट कर दिया। और सेकंड सेमेस्टर में भाई जैसे इसके पास एक है पॉलिटिकल और एक है, देखो एक है साइकोलॉजी और एक है इसके पास पॉलिटिकल, तो यहाँ पर साइकोलॉजी सेलेक्ट हो गया ना। अब इसको इसका अपोजिट सब्जेक्ट सेलेक्ट करना होगा, तो इसको यहाँ पर क्या सेलेक्ट करना होगा, पॉलिटिकल सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर मैं आपको ये रहा इसका पॉलिटिकल, ठीक है, ये सारी चीज़ें होगी। उसके बाद ये ऑप्शन फर्स्ट दे रहा है ना, तो ऑप्शन फर्स्ट में यहाँ पर इसको क्या करना होगा, डॉट के ऊपर क्लिक करना होगा। ये हो गया भाई। अब देखो ऑप्शन वन फिल हो चुका है इसका, इसने पेपर सेलेक्ट कर लिए हैं। एक बारी भाई आप कंफर्म ज़रूर कर लेना कि आपका जो ऑप्शन है वो सही है क्या। उसके बाद क्या होगा भाई, उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर मेल आईडी मेंशन करनी होगी, ठीक है। मेल आईडी इसकी मेंशन कर देते हैं, ये इसकी मेल आईडी है।
उसके बाद यहाँ पर भी इसको रीटाइप कर देते हैं, मैंने पहले ये फॉर्म अप्लाई किया था। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है जनरेट ओटीपी। और एक चीज़ का ध्यान रखना भाई, आपको सिर्फ यहाँ पर मेल टाइप करनी है at the rate automatic given, और यहाँ पर क्या है जी मेल डॉट कॉम। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करना है जनरेट ओटीपी, तो मैं क्लिक करता हूँ जनरेट ओटीपी। तो अब क्या होगा, जो आपकी मेल होगी उसके ऊपर आपका ओटीपी चला जाएगा। ये देखो, अब जो ओटीपी आएगा वो यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, वेरीफाई ईमेल ओटीपी। रोहित मंडोरा है दूसरी, रिफ्रेश कर लें, ये आ गया, ठीक है। अब स्क्रीनशॉट लेके मेरे द्वारा भेजते हैं। एक सेकंड रुको भाई, मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट भी दिखा देता हूँ कि किस तरह से आप लोगों के पास वो ओटीपी आएगा। तो यहाँ पर आप लोगों को वो ओटीपी डालना होगा, ठीक है। मेरे द्वारा व्हाट्सएप कर दे, जिसका फॉर्म फिल कर रहा हूँ भाई वो साथ में ही है। ये देखो, ये इसका इस तरह से आप लोगों के पास एक मेल आएगी और इस मेल के अंदर देखो जो ये लिखा हुआ है ना ओटीपी एक सौ अठानवे छः सौ पाँच, ये आप लोगों को वेरीफाई वाले सेक्शन में डाल देना है, ठीक है। एक सौ अठानवे, एक सेकेंड रुको भाई, एक सौ अट्ठानवे छः सौ पाँच, ओके। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको ये वेरीफाई करना है। ये वेरीफाई का ऑप्शन नज़र आ रहा है ना, इसको क्या करना है, वेरीफाई करना है। जैसे ही वेरीफाई करोगे तो ये देखो वेरीफाई हो गया। वेरीफाई होने के बाद ये मोबाइल नंबर चेक कर लेना, देखिए रहा नंबर ठीक है किधर है, अठानवे एक सौ बीस छब्बीस सात सौ आठ। अब भाई एक चीज़ बताता हूँ मैं स्पेशली, यहाँ पर आप लोगों को वो मेल आईडी मेंशन करनी होगी जो आपकी एक्टिव हो। एक्टिव इन द सेंस कि इसी मेल आईडी के ऊपर आप लोगों के जो पेपर हैं वो आने वाले हैं, जो मीटिंग का लिंक है वो इसी मेल आईडी पे आएगा। तो ये एक बारी ज़रूर देख लें कि आपकी जो मेल आईडी है वो बिल्कुल ठीक हो। उसके बाद जो आपने सब्जेक्ट कम्बिनेशन किया, फिल किया है, वो डेफिनेटली ठीक होना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर भाई आप लोगों को करेक्शन का कोई टाइम नहीं दिया जाएगा। आई रिपीट, अपना जो सब्जेक्ट कम्बिनेशन है अच्छे से चेक कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को करेक्शन का कोई टाइम नहीं दिया जाएगा। मेल आईडी वेरीफाई होगी, ये मैंने नंबर, ठीक है, मोबाइल नंबर। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को क्लिक करना होगा, मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे जाना है, सबमिट का बटन नज़र आ रहा है, इसको क्या कर देना है, सबमिट कर देना है। तो ये भाई आप लोगों का जो समय यहाँ पर पूछेगा इसको ओके कर देना है। प्रोसेस था भाई ये बीए फर्स्ट ईयर वालों के लिए था, ठीक है। अब आप बात करते हैं बीए सेकेंड ईयर वालों के लिए। फर्स्ट ईयर में आप लोगों के पास फर्स्ट एंड सेकंड सेम है। उसके बाद अब आप बात करते हैं बीए सेकेंड ईयर वालों के लिए, ठीक है। बीए सेकेंड ईयर वालों के लिए मेरे पास रोल नंबर है, Select कोर्स करते हैं, बीए जर्नल ही है। उसके बाद यहाँ पर रोल नंबर है, रोल नंबर है मेरे पास उन्नीस तीन सौ तीन। ये भी किसी रैंडम स्टूडेंट का है भाई, ये जस्ट एक डेमो वीडियो बना रहा हूँ मैं। दो सौ पच्चीस जीरो एक सौ छियासी, उन्नीस तीन सौ तीन दो सौ पच्चीस एक सौ छियासी। अब आपको फाइंड स्टूडेंट, यहाँ पर नंबर बता इसका कि निन्यानवे नौ सौ सड़सठ
चौवन दो सौ इकतीस।
चौवन दो सौ इकतीस, ये नंबर डाल दिया भाई। उसके बाद यहाँ पर चेक कर लेते हैं क्या ये स्टूडेंट ठीक है। इसका नाम है अंशुल मिश्रा, ठीक है, इसका नाम है अंशुल मिश्रा, ये बिल्कुल ठीक स्टूडेंट है, सीआरएम जाट कॉलेज का ही स्टूडेंट है ये। अब इसका जो ऑप्शन सिलेक्शन है वो आप करते हैं। अब देखो भाई यहाँ पर दो ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन फर्स्ट और ऑप्शन सेकंड है, ठीक है, दो ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन फर्स्ट और ऑप्शन सेकंड। अब इस स्टूडेंट के पास भाई एक तो है मैथ और दूसरा सब्जेक्ट है ज्योग्राफी। अब इसको एक सेमेस्टर में तो ज्योग्राफी चूज करना होगा और एक सेमेस्टर में मैथ चूज करना होगा। अब कैसे चूज करते हैं देखो, अब इसकी जो चॉइस है ना वो ये है कि ये इंग्लिश का एग्ज़ाम देना चाहता है थर्ड सेमेस्टर में, तो थर्ड सेमेस्टर में इंग्लिश का एग्ज़ाम ये रहा। उसके बाद यहाँ पर जो ये एग्ज़ाम देना चाहता है ये मैथ के हो गए। मैथ का कहाँ पर है वो देख लेते हैं एक बारी। ये रहा एडवांस कैलकुलस और न्यूमेरिकल एनालिसिस, ये थर्ड सेमेस्टर का मैथ हो गया। उसके बाद फोर्थ सेमेस्टर के ये सब्जेक्ट आ गए भाई। फोर्थ सेमेस्टर इसके पास है हिंदी, हिंदी सेलेक्ट कर लिया। अब इसके पास दो सब्जेक्ट थे, दो सब्जेक्ट थे, एक तो मैथ था और एक ज्योग्राफी था। तो मैथ इसने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। अब इसको यहाँ पर क्या सेलेक्ट करना होगा भाई, ज्योग्राफी सेलेक्ट करना होगा। क्या सेलेक्ट करना होगा, ज्योग्राफी। आप ज्योग्राफी देखते हैं यहाँ पर कौन सी है। ज्योग्राफी है इसके पास ह्यूमन ज्योग्राफी तिरपन एक सौ इक्कीस, ठीक है। ये ऑप्शन के मैं उसके ऊपर क्लिक हो गया, उसका दोबारा फ़ोन कर ले, ओटीपी से हुआ। ये ऑप्शन टू पे मैंने क्या कर दिया, क्लिक कर दिया। अब जनरली नेक्स्ट स्टेप क्या होगा भाई, ईमेल ईमेल आईडी एंटर करनी होगी। मैं इसकी ईमेल आईडी एंटर करता हूँ। ये भाई मेल आईडी डाल दी, उसके बाद ये रीटाइप कर दिया, जनरेट गेट ईमेल ओटीपी क्लिक किया। उसके बाद भाई मैं ओटीपी डाल रहा हूँ, ठीक है, क्या है
Eight three seven four two one.
eight three seven four two one, ये इसका ईमेल ओटीपी हो गया। उसके बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है, ये वेरीफाई होगी, ठीक है। अब ये इसका मोबाइल नंबर मैं चेक कर लेता हूँ, triple nine six seven five four two three one है भाई। ये भाई गलती हो सकती है आप लोगों से, इसका स्पेशली ध्यान रखना, nine triple triple nine six seven five four two three one. और क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है, मैं क्लिक कर देता हूँ,
इकतीस है बात से।
ठीक है। अब आप इसको क्या कर देते हैं, सबमिट कर देते हैं। ये सब्जेक्ट सिलेक्शन दिखा रहा है, are you sure you want to select following paper. तो इंग्लिश और एडवांस कैलकुलस इसका थर्ड सेमेस्टर का हो गया, और होम ज्योग्राफी और हिंदी कंपलसरी ये इसका फोर्थ सेमेस्टर का। ओके, Your request has been submitted successfully, ठीक है, ये लिखा आ रहा है। तो ये था भाई बीए फर्स्ट ईयर वालों के लिए और सेकंड ईयर वालों के लिए। इसका अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो, ठीक है, मैं ले लेता हूँ भाई, ये किसी और का फॉर्म है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। अब देखो ये मैंने बताया है generally BA first and second year वालों के लिए, ठीक है। तो आप लोग अपना सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन ध्यान से चूज करना। Thanks for watching Creative Study.